फेमस स्टैम्प पेपर घोटाले के मुख्य आरोपी Abdul Karim Telgi की Bengaluru के अस्पताल में मौत हो गई। अस्पताल मैनेजमेंट के मुताबिक तेलगी की हालत कई दिनों से गंभीर चल रही थी और इसकी वजह से उसे आईसीयू में शिफ्ट किया गया था। तेलगी अस्पताल के Trauma Care Centre में भर्ती था। बताया जा रहा है कि तेलगी के कई अंगों ने काम करना बंद कर दिया था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। कहा तो ये भी जा रहा है कि उसे एड्स समेत कई दूसरी बीमारियां भी थी। गौरतलब है कि जाली स्टैम्प पेपर के धंधे में Abdul Karim Telgi ने करोड़ों बनाए। उसने बड़े पैमाने पर जाली स्टैम्प पेपर छापकर बैंकों को, बीमा कंपनियों को, शेयर ब्रोकिंग फर्म्स को बेचे। करीब 10 अरब रुपए के इस घोटाले में तेलगी को 30 साल की सजा हुई थी। इसके अलावा तेलगी पर 202 करोड़ का जुर्माना रखा गया था। NMF news की रिपोर्ट।